In 1913, Nobel Prize winner Rabindranath Tagore said about Maula Imam Hussain, in order to keep alive justice and truth, instead of any army or weapons, success can be achieved by sacrificing lives, exactly what Imam Hussain do. Rabindranath tagore कहते हैं, इंसाफ और सच्चाई को जिंदा रखने के लिए फौज या हथियार के बजाय जीवन को त्याग कर भी कामयाबी को हासिल किया जा सकता है, जैसा कि मौला Imam hussain ने किया karbala की सरज़मीन पर। उसी तरह से हम सब जानते हैं mahatma gandhi को, जिन्हें प्यार से बापू कहा जाता है, भारत के राष्ट्रपिता, भारत के आज़ादी के सर्वे सर्वा मोहनदास करमचंद गांधी यानी mahatma gandhi कहते हैं कि if India wants to be a successful country, it must be follow in the footsteps of Imam Hussain. If I had an army like 72 soldiers of Hussain, I would have won freedom for India in 24 hours. mahatma gandhi कहते हैं कि अगर भारत को एक कामयाब देश बनना है तो भारत को Imam hussain के पद चिन्हों पर चलना होगा। अगर मेरे पास मौला Imam hussain जैसे 72 सिपाही होते तो मैं भारत को मात्र 24 घंटे के अंदर आज़ाद कर देता। मैं कहता हूं कि karbala की लड़ाई सिर्फ यजीद और हुसैन के बीच की लड़ाई नहीं थी, ये यजीदियत और हुसैनियत के बीच की लड़ाई थी। ये सत्ता की लड़ाई नहीं थी, ये हक और बातिल की लड़ाई थी, ये सच्चाई की लड़ाई थी, ये सच्चाई और झूठ की लड़ाई थी, ये अंधेरा और उजाले की लड़ाई थी, ये अंधकार और प्रकाश की लड़ाई थी। एक तरफ मौला Imam hussain ने 72 लोगों को कुर्बान करना कबूल किया, लेकिन यजीद जालिम के हाथ पर अपना हाथ देना कबूल नहीं किया। इसीलिए मौला गरीब नवाज इरशाद फरमाते हैं कि शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन, दी अस्त हुसैन दी पनाह अस्त हुसैन, सर दाद न दाद दस्त दर दस्ते यजीद, हक्का की बिनाए ला इलाहा अस्त हुसैन। इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। दुनिया में जहाँ कहीं भी जुल्म होगा वहाँ आप उस जुल्म के खिलाफ लड़ने के लिए मौला Imam hussain को जरूर पाएंगे। यह karbala की लड़ाई सिर्फ मुसलमानों की लड़ाई नहीं है, ये दुनिया में हर उस शख्स की लड़ाई है, ये दुनिया में हर उस शख्स के लिए प्रेरणा का स्रोत है, इंस्पायरेशन है, जो किसी भी जुल्म के खिलाफ खड़ा होना चाहता है। कठिन से कठिन परिस्थिति में भी वो हार नहीं मानना चाहता है, वो लड़ना चाहता है, चाहे उसकी ज़िंदगी में जालिम के सामने वो कितना ही कठिन परिस्थिति में क्यों ना आ जाए, फिर भी मौला Imam hussain का ये karbala का जो ये सेक्रीफाइस है, जो ये कुर्बानी है, जो ये संघर्ष रहा है, यह हर उस शख्स को जो है ताकत देता है कि जुल्म के ख़िलाफ़, अंधेरे के ख़िलाफ़, जालिम के ख़िलाफ़ डट कर शीशा पिलाई हुई दीवार की तरह खड़े रहना है और कभी भी हार नहीं मानना है।